वेल, जब से बजट अनाउंस हुआ है हर कोई इंटरनेट पर बातें कर रहा है cryptocurrency के बारे में। लोग बात करें कि cryptocurrency India में लीगल हो चुका है। अच्छा सच में लीगल हो चुका है क्या? मुझे तो पता ही नहीं था। अच्छा किसने बताया आपको लीगल हो गया? मुझे भी बताना। अच्छा निर्मला सीतारमन जी ने बताया कि लीगल हो गया। ओहो, उन्होंने तो ऐसा कुछ बोला ही नहीं। इनफैक्ट थर्टी परसेंट टैक्स देना है cryptocurrency पे। आप लोग बोल रहे हैं इंटरनेट पे बहुत सारे लोग बातें कर रहे हैं थर्टी परसेंट टैक्स देना है। सच में देना है क्या? आपको थर्टी परसेंट टैक्स देना होगा। अच्छा कब से देना होगा? बहुत सारे सवाल हैं आपके मन में हो सकता है आ रहे हो। आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स के ऊपर हम बात करने वाले हैं, Taxation के ऊपर हम बात करने वाले हैं। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने बात करी थी, उसका आई बटन पे लिंक आप जाके देख सकते हो उस वीडियो को। उसमें हमने बात करी थी कि cryptocurrency पे किस तरीके से आपको टैक्स भरना पड़ता है। एंड अभी हम बात करने वाले हैं जो अब बजट में चीज़ अनाउंस हो चुकी है कि भैया cryptocurrency करेंसी नहीं है। करेंसी निर्मला सीतारमन जी ने क्लियरली बोला कि करेंसी सिर्फ वही है जो India के अंदर आरबीआई इशू कर रहा है। आरबीआई जब अपनी डिजिटल करेंसी लाएगा, इसके ऊपर क्लैरिटी दे दी कि आरबीआई डिजिटल करेंसी लाने वाला है तो श्योर हो गया। वही सिर्फ एक वर्चुअल करेंसी कहलाएगी और जो cryptocurrency इसके अंदर लोग ट्रेड करते हैं वो जाएगा एसेट क्लास के अंदर। अब ये फर्क कैसे, आपको क्या फर्क पड़ता है मैं आपको बताऊंगा, इससे आपको क्या फर्क पड़ता है। एंड दूसरी चीज जो लोग बात कर रहे हैं कि लीगल हो चुका है, द आंसर इज नो. कहीं पर भी ऐसा नहीं लिखा कि cryptocurrency India के अंदर लीगल हो चुका है। हाँ, ये बात जरूर बोली जा रही है कि अगर आपसे टैक्स लिया जा रहा है और आप टैक्स भर रहे हो तो अब ये इलीगल भी नहीं है। It is not illegal. बात थोड़ी समझने वाली है कि लीगल नहीं है बट इलीगल भी नहीं है। बीच में लोग डर रहे थे, bitcoin मार्केट क्रैश हो गई थी, तो crypto जब मार्केट क्रैश हुई तो लोगों को लग रहा था पता नहीं क्या होगा, बैन ना हो जाए, ये ना हो जाए, वो ना हो जाए। बट अब एक चीज समझ आ रही है लोगों को कि अगर टैक्स लिया जा रहा है तो अब इसे हम इलीगल नहीं बोल सकते। अब यहाँ पे बातें समझते हैं। देखो होता क्या है, अगर आप कौन बनेगा करोड़पति में जाते हो और वहां पर आप जाके मान लेते हैं बीस हजार रुपये जीत जाते हो, एक लाख रुपए जीत जाते हो, अगर आपने वहां पे पैसा जीता है, एक करोड़ भी जीत गए, तो रिगार्डलेस टू योर स्लैब, आप किस इनकम स्लैब में आते हो, आपको वहां पे थर्टी परसेंट का टैक्स लगता है। तो अगर आपने बीस हजार रुपये वहां से जीते हैं तो आपको छह हजार रुपये टैक्स भरना पड़ेगा। अब यहां पे जो ये टैक्स लगाया गया ना, इसलिए लगाया गया क्योंकि India की आठ परसेंट आबादी, India की आठ परसेंट पॉपुलेशन cryptocurrencies में इन्वेस्ट कर रही है और सत्तर हजार करोड़ से ज्यादा पैसा cryptocurrencies में लगाया जा चुका है। तो अगर गवर्नमेंट यहाँ पे एक स्मार्ट मूव प्ले कर रही है, अभी उसने लीगल नहीं बोला बट उसने टैक्स ला दिया कि वो सत्तर हजार करोड़ की हर ट्रांजैक्शन के ऊपर टैक्स, आप समझ लो हर ट्रांजैक्शन के ऊपर टैक्स। अब समझाता हूं इसे भी। तो अब हम स्टेप बाय स्टेप समझेंगे कि क्या हुआ। एक तो ये चीज क्लियर है कि लीगल नहीं है बट अब इलीगल भी नहीं है। आप यस इलीगल नहीं है तो आप चाहें तो आप पैसा लगा सकते हो, आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, वो आप सब कुछ कर सकते हो अगर आपको cryptocurrencies के ऊपर विश्वास है तो। एंड दूसरी चीज, आप Taxation को भी समझ लेते हैं। इससे पहले जब मैंने वीडियो बनाया था तो मैंने आपको कुछ बेसिक चीजें बताई थी कि एक तो आपको long term capital gain tax को समझना पड़ेगा, आपको short term capital gain tax को समझना पड़ेगा। मैंने आपको बताया था कि अगर आप स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करते हो तो वहां पे आप एस टी टी पे करते हो, which is known as security transaction tax. And अगर हम स्टॉक्स की बात करें जिसमें हमने एस टी टी पे किया था, तो लॉन्ग टर्म में हमें सिर्फ दस परसेंट के हिसाब से टैक्स देना होता है और शॉर्ट टर्म में पंद्रह परसेंट के हिसाब से। ये हो गई हमारी स्टॉक्स की बात। बट जब हम crypto की बात कर रहे हैं तो अब यहां पर क्या होता है, पहली बात तो स्टॉक्स के अंदर लॉन्ग टर्म एक साल से ऊपर कंसीडर कर लिया जाता है, एक साल से ऊपर लॉन्ग टर्म, एक साल के अंदर शॉर्ट टर्म। बट अब हम अगर हम crypto की बात करते हैं तो crypto के अंदर क्या है कि लॉन्ग टर्म पहली बात तो दो साल से पहले, दो साल के बाद ही कंसीडर किया जाएगा। दो साल से पहले जो भी होगा वो शॉर्ट टर्म होगा। शॉर्ट टर्म पे पहले भी तीस परसेंट के हिसाब से आपसे टैक्स लिया जा रहा था और लॉन्ग टर्म के हिसाब से आपको ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से टैक्स पे करना था। तो अगर आप दो साल से पहले से ethereum या Bitcoin लेकर बैठे हुए थे तो आपको जितना भी गेन हुआ है उस पर आपको ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से टैक्स देना था, और शॉर्ट टर्म में अगर आपको गेन हुआ तो थर्टी परसेंट के हिसाब से। अब ये थर्टी परसेंट के हिसाब से जो आपको टैक्स देना था, it is definitely as per your tax slab. But एक चीज और थी कि अगर आप ट्रेडिंग करते हो स्टॉक्स के अंदर, अगर आप Stock Market में ट्रेड करते हो, crypto मार्केट में ट्रेड करते हो, फिर वो बिजनेस इनकम कंसीडर की जाएगी। अब बिजनेस इनकम क्या होती है, अगर मेरी इनकम हुई है बिजनेस से तो मैं इसके अंदर से एक्सपेंस को माइनस कर सकता हूं और जो मुझे नेट प्रॉफिट बचेगा मुझे उस पर टैक्स देना है। अब ये जो चीजें हम बोल रहे हैं ना, ये अभी वैलिड है इस फाइनेंशियल ईयर तक। अब ये जो बजट आता है ना, कभी भी बजट आता है वो कमिंग फाइनेंशियल ईयर से वैलिड होता है। तो अब ये जो भी बातें हैं, जो भी अभी हम थर्टी परसेंट के हिसाब से समझेंगे कि क्या बात है, अभी तक आपको इस टैक्स स्लैब के हिसाब से अपनी, जो भी टैक्सेस आपके बनते हैं वो आपको फाइल करने हैं। और एक अप्रैल, फर्स्ट ऑफ अप्रैल से दो हज़ार बाईस से आपको ये जो टैक्स स्लैब है ये चेंज हो जाएगा। मतलब क्या है इसे समझते हैं। देखो अभी ना आपको डरने की जरूरत नहीं है। जो लोग डर रहे हैं ना कि मुझे तीस परसेंट का टैक्स देना ही देना है, देना है भाई, देना है। एक अप्रैल दो हज़ार बाईस से, मतलब फर्स्ट ऑफ अप्रैल दो हज़ार बाईस से आपको थर्टी परसेंट का टैक्स देना पड़ेगा, उसे समझाएंगे अभी। बट इससे पहले अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। कुछ लोग सोच रहे हैं कि भैया मुझे किसी cryptocurrency में दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख, दो लाख का प्रॉफिट हो चुका है। तो अगर आपको प्रॉफिट हो चुका है ना, तो मेरी बात को ध्यान से समझना, आप अपना प्रॉफिट बुक कर लो, पैसा आप एक बार अपनी जो भी आपकी crypto है उसे एक बार भेज दो, और जो वो आपका पैसा है आप चाहें तो उसे वॉलेट में भी रख सकते हो, आपने भेज दिया उसे, आप चाहें तो उसे दोबारा से अपने अकाउंट में लेके दोबारा से उस crypto को खरीद सकते हैं। मैं क्या बोल रहा हूँ, ये मैंने क्या बोल दिया जल्दी से मैं समझाता हूँ। मान लेते हैं आपने कोई cryptocurrency में इन्वेस्ट किया था, सौ रुपये आपने इन्वेस्ट करे थे, अब वो सौ के दो सौ के, मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ये एक लाख भी हो सकता है, तो आपके सौ के दो सौ हो गए या एक लाख के आपके दो लाख हो गए। मैं आपको बोल रहा हूँ आप इस दो लाख रुपए को निकाल लो, आपने इसे बेच दिया, आपने कैश करा लिया और मैंने आपको बोला कि अब चाहे आप दोबारा से खरीद लो। आप बोलोगे सर थोड़ा सा वो चार्जेस लग जाएंगे, एक्सचेंज के चार्जेस लग जाएंगे, ट्रांजैक्शन चार्जेस लग जाएंगे, लग जाएंगे कुछ थोड़े बहुत लग जाएंगे। बट आपको मैंने बोला कि आपने एक बार अकाउंट में बैंक में पैसे ले लिए और दोबारा से खरीद लिया। अब इससे होगा क्या? अब इससे होगा कि हमने ऐसा क्यों किया है? क्योंकि अगर आपने ये सेम चीज, आपने ये सेम प्रोसेस सौ रुपए में आपने कहीं इन्वेस्टमेंट करी थी और वो दो सौ हो गए और उसके बाद आपने बेचा, बट ये सेम आपने बेचा फर्स्ट अप्रैल 2022 को या उसके बाद, तो आपको भाई साहब जो भी आपका पैसा बढ़ा है, सौ का दो सौ हुआ, मतलब आपको सौ रुपए का मुनाफा हुआ, इस पे आपको तीस परसेंट का टैक्स देना पड़ेगा। इसका मतलब यह है कि अगर आपको एक लाख का मुनाफा हुआ तो आपको तीस हजार टैक्स देना पड़ेगा, प्लस सरचार्ज और सेस भी लगेगा, तो वो भी लगता है, ठीक है। मतलब मुझे तीस परसेंट टैक्स नहीं देना पड़ता, मुझे चालीस से भी ऊपर देना पड़ता है। तो as per my tax slab, क्योंकि सरचार्ज बढ़ जाता है, सेस बढ़ जाता है, तो मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ। अब मैं आपको ये चीज़ बता रहा हूँ, अगर आपने ये प्रोसेस अभी मार्च में या हो सकता है अभी, अ, फरवरी में आप ये वीडियो देख रहे हैं, फरवरी मार्च में ये काम कर लिया, तो आपको होगा क्या, ये अभी थर्टी परसेंट की जो एप्लीकेशन है ना बजट की, ये फर्स्ट ऑफ अप्रैल से वैलिड है। उससे पहले आप जो कर रहे हो वो आप अपना as per tax slab file करोगे। इसका मतलब ये है कि अगर आपकी इनकम मान लो पांच लाख से कम है तो आप लीगली Zero Tax पे करने वाले हो, ठीक है। But it is subject to dispute. अब मैंने क्या बोला, it is subject to dispute. भाई साहब ये ना बड़ी जो मार्केट है ना, जो ये cryptocurrency की मार्केट है और जो बातें हो रही हैं, रेगुलेशन लाने की बातें हो रही हैं, सारी नई बातें हैं, तो हो सकता है इसमें कोई ना कोई डिस्प्यूट आ सकती है। तो you can talk to your CA about it, तो वो आपको और ज़्यादा क्लैरिफिकेशन दे सकते हैं। अगर आपको कोई बहुत बड़ा प्रॉफिट हुआ हुआ है तो आप डेफिनेटली अपने सीए से कंसल्ट कर सकते हो। बट जो बहुत छोटे मोटे प्लेयर्स हैं मार्केट के अंदर, जिनका दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार, लाख, दो लाख, पाँच लाख का प्रॉफिट हुआ है, so they need not to worry that much. वो अपने टैक्स स्लैब के हिसाब से यहाँ पे आप अपना टैक्स फाइल कर सकते हो। और पाँच लाख से कम अगर आपका जो भी आपकी इनकम आ रही है तो आपको लीगली यहाँ पे टैक्स नहीं देना है, but again it is subject to dispute. अब आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा समझते हैं। अब बात करते हैं भैया फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2022 आगे, अब क्या होगा। अब इस साल से क्या होगा, आपको जो भी आप जितनी भी ट्रांजैक्शंस कर रहे हो, आपने अगर दस हजार रुपए का यहाँ पे कोई crypto खरीदा और वो आपने पहले से खरीदा हुआ है, या अप्रैल की अगर हम बात करें, देखो आपकी जितनी भी ट्रांजैक्शंस आज की डेट में हो रही हैं, आप कहोगे यार गवर्नमेंट को कैसे पता लगेगा, आपका पैन कार्ड ऑलरेडी गया हुआ है, आपकी केवाईसी हुई हुई है, आपने अपना आधार कार्ड दिया हुआ था, सारी की सारी डिटेल्स गवर्नमेंट फेच कर सकती है। तो आप छुपा नहीं सकते और छुपाना बिल्कुल मत, क्योंकि अगर आप छुपाने की कोशिश करोगे या आप अपना टैक्स हिसाब से फाइल नहीं करोगे तो 300 परसेंट तक पेनल्टी लग सकती है, तो ऐसा काम मत कीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं। हम समझ रहे हैं कि आपने दस हज़ार रुपए की कोई crypto खरीदी और वो हो गई तीस हज़ार रुपए की। तो अब क्या होगा, अब जो ये बीस हज़ार रुपए का आपको प्रॉफिट हुआ, इस बीस हज़ार रुपए पे तीस परसेंट का आपको टैक्स देना पड़ेगा। सिर्फ यहीं पे बात खत्म नहीं होती। तीस परसेंट मतलब आप कहोगे जी छह हज़ार रुपए का मुझे टैक्स भरना पड़ेगा क्या ही? अच्छा, कुछ ऐसे लोग हैं ये पूछते हैं कि ये छह हज़ार रुपये मेरा वहीं के वहीं कट जाएगा क्या, ये कट के पैसा आएगा? नहीं, कट के पैसा नहीं आएगा, ये पैसा आपको पूरा आएगा, बट आपकी लाइबिलिटी बन जाएगी कि आपको अगर प्रॉफिट हुआ है तो आपको टैक्स देना है। अब इंडिया के अंदर ना बहुत सारे लोग आईटीआर फाइल नहीं करते, बहुत सारे लोग दिखाते नहीं हैं, तो अब से आपको करना पड़ेगा। अगर आप crypto के अंदर आप इन्वेस्टेड हो तो ये गवर्नमेंट का ना एक मास्टर स्ट्रोक है। हर छोटा आदमी, हर बड़ा आदमी जो crypto के अंदर ट्रेड कर रहा है उसे आईटीआर भरनी पड़ेगी यहाँ पे। अगर उसका सौ रुपये का भी प्रॉफिट हुआ है ना, तो सौ रुपये का भी प्रॉफिट आप, मैं सॉरी टू से, बट आप छुपा नहीं सकते, आपको दिखाना पड़ेगा। तो आपको यहाँ पे करना क्या है, आपको यहाँ पे टैक्स पे करना पड़ेगा आफ्टर फर्स्ट ऑफ अप्रैल, क्योंकि every penny will be taxed, हर पेनी पे टैक्स लगेगा। अब एक चीज और है, मान लेते हैं आपने अपने फ्रेंड को crypto गिफ्ट कर दिया, तब क्या होगा, अब इसे भी समझ लेते हैं। अगर आपने अपने फ्रेंड को crypto गिफ्ट किया, मान लेते हैं आपने एक लाख रुपए का crypto अपने फ्रेंड को भेज दिया, तो जिस फ्रेंड के पास एक लाख रुपए का crypto पहुंचेगा ना, उसे तीस परसेंट का टैक्स देना पड़ेगा। अच्छा, ऐसा पैसों के हिसाब से नहीं है। अगर मैंने अपने फ्रेंड, मान लीजिए मेरा फ्रेंड राहुल है, मैंने उसे एक लाख रुपए भेज दिए, तो एक लाख रुपए भेज दिए, वो मुझे वापस भी कर सकता है एक लाख रुपए, तो राहुल को कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा। बट यहाँ पे जैसे ही मैंने उसे एक लाख रुपए का crypto भेजा, अब वो वापस करे ना करे उसे तीस परसेंट का टैक्स देना है। अगर उसने वापस भी किया, अब यहाँ पर और, और लोग इसे भी समझ लीजिए, एक लाख रुपए का crypto अब आपके पास आया है आपके फ्रेंड की तरफ से, दोबारा आ गया, अब ये एक लाख रुपए का crypto आपके फ्रेंड से आ गया, अब आपको तीस परसेंट का टैक्स देना पड़ेगा। तीस परसेंट का टैक्स वहां पे, यहाँ पे इतना टैक्स, हाँ जी, गवर्नमेंट इतना टैक्स आपसे ले रही है। यहाँ पे बात खत्म नहीं होती, यहाँ पे अब गवर्नमेंट ने टीडीएस भी लगा दिया है। आप जो भी पैसा निकालने वाले हैं ना exchange से, उस पर आपका टीडीएस कटेगा। अब ये टीडीएस क्या है? टीडीएस का मतलब होता है टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। इसका मतलब क्या है, मान लीजिए मैं कोई प्रॉपर्टी खरीदता हूं, तो जिस सेलर से मैं प्रॉपर्टी खरीद रहा हूं, जो प्रॉपर्टी बेच रहा है, जब मैं उसे पेमेंट करता हूं तो मैं टीडीएस काट के पेमेंट करता हूं। तो यहां पे भी आप एसेट जो आप बेच रहे हैं और अपना पैसा वापस ले रहे हैं, आप बेच रहे हैं, आप सेलर हो गए, तो जब exchange आपको पैसे देगा तो वहां पे वो टैक्स काटेगा एक परसेंट का। हाँ, ये एक परसेंट जो काट रहा है आपका exchange, ये आप जब आप अपनी आईटीआर फाइल करेंगे तो वहां पे आप चाहें तो उसे रिफंड भी ले सकते हैं, तो आप टीडीएस को वापस ले सकते हैं, आईटीआर फाइल करनी पड़ेगी। अब इससे अगेन फायदा होगा, मैंने बताया आठ परसेंट लोग इंडिया में crypto में इन्वेस्टेड हैं, गवर्नमेंट को कितना फायदा होने वाला है। अगर इन लोगों को अपना टीडीएस वापस लेना होगा तो उन्हें आईटीआर भरनी पड़ेगी। तो गवर्नमेंट का ये मास्टर स्ट्रोक है, इसे समझो आप। अगर आपने मान लीजिए एक लाख रुपए का कोई bitcoin लिया हुआ था या कोई कॉइन लिया हुआ था, उसे आपने बेच दिया, एक लाख रुपए अकाउंट में ले रहे हो तो अकाउंट में निन्यानवे हज़ार ही आएंगे आपके। वो एक हज़ार रुपये जो है ना, वो एक हज़ार रुपये जा चुका है गवर्नमेंट के पास, वो आपको गवर्नमेंट से लेना पड़ेगा वापस जब आप अपनी आईटीआर फाइल करेंगे। तो अब यहाँ से आईटीआर फाइलिंग भी बढ़ेगी। तो आज जो मैंने आपको चीज़ें बताई हैं, आई होप आपको काफ़ी सारी चीज़ें समझ आई होंगी। एक तो मैंने बताया कि जो crypto है अभी तक it is not legal but it is not illegal now. दूसरा, Taxation आपको काफ़ी हद तक समझ आ चुका होगा। अभी भी अगर आपके कुछ सवाल है तो आप डेफिनेटली कमेंट्स में पूछ सकते हैं। अब ये सब मैं देखो आपको क्यों बता पा रहा हूँ, क्योंकि जो रेगुलरली हम टैक्स फाइल करते हैं, हम टैक्स पे करते हैं, तो एज अ बिजनेसमैन काफ़ी सारी चीज़ें प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस की वजह से मुझे पता लगती हैं। देखो मैंने तो अपने सीए से साफ बोल रखा है कि भैया जो भी crypto से रिलेटेड मेरे पास इनकम आ रही है सब पे आप स्ट्रेट अवे टैक्स पे करो, तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा। क्यों नहीं पड़ा फर्क, मैं आपको बताता हूँ। थर्टी परसेंट से ऊपर के टैक्स स्लैब में मैं पहले से ही आता हूँ, तो थर्टी परसेंट प्लस सरचार्ज भी लगता है, सेस भी लगता है, तो आपको उससे ऊपर तो मुझे तीस परसेंट से ज़्यादा टैक्स देना पड़ता है जो मैं ऑलरेडी दे रहा हूँ। सो मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, बट बहुत सारे लोगों को फ़र्क पड़ेगा जिनकी बहुत मान ले मान लेते हैं इनिशियल इनकम आ रही है उनको, तो उनको फ़र्क पड़ सकता है। और दूसरी चीज़ है टीडीएस, इससे तो बिल्कुल ही मत डरो। आप एक परसेंट से अगर आप घबरा रहे हो तो मैं आपको बता देता हूँ कि कई कई जगह से हमारे पास ऐसी पेमेंट्स आती है इसमें टेन परसेंट का भी टीडीएस कटता है, तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मुझे ऑलरेडी पता है कि मुझे टैक्स भरना है। अगर मुझे टैक्स भरना ही है और पहले से ही अगर मेरा टैक्स जमा हो रहा है तो मेरा बर्डन कम हो रहा है। तो this is my own psychology जो मैंने आपको बताई है। इसके साथ साथ मैं आपको आज की वीडियो के एजुकेशन पार्टनर के बारे में बताना चाहूंगा जिनका नाम है CoinDCX। अब CoinDCX India का एक सिंपलेस्ट और सेफेस्ट cryptocurrency exchange है। इसके ऊपर आप ट्रेड कर सकते हो और ऑनबोर्डिंग नए लोगों के लिए और पुराने लोगों के लिए भी ट्रेड करना बहुत ही आसान है। अब यहाँ पे एक चीज समझने वाली है कि यहाँ पे crypto मार्केट जो है ये one time money making plan नहीं है। तो CoinDCX एडवाइस करता है कि crypto में पैसा लगाने के लिए आप अपनी रिसर्च खुद करें। यहाँ पर इनका एक प्लेटफॉर्म भी है DCX लर्न। अगर आप cryptocurrency और blockchain को जानने में इंटरेस्टेड हैं तो आप www.dcxlearn पर जा सकते हैं एंड DCX लर्न का लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में भी है। इसके साथ साथ यहाँ पे जो ये ऐप है आपकी CoinDCX, ये आपको एक बहुत बड़ा ऑप्शन प्रोवाइड करती है। यहाँ पे रेंज है crypto करेंसीज की जो आप आईएनआर से खरीद सकते हो। सारे के सारे जो भी क्रिप्टोज हैं CoinDCX पे वो प्रॉपर क्वालिटी चेक के लिए जाते हैं एंड यहाँ पे एक सिंपलेस्ट और बाय सेल एक्सपीरियंस मिलता है एक यूजर को।
CoinDCX की टैगलाइन है कि फ्यूचर यही है।
आप डाउनलोड कर सकते हो CoinDCX को, लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। आप जाके साइन अप कर सकते हो, केवाईसी कर सकते हो, अपना बैंक अकाउंट लिंक कर सकते हो। और यहाँ पे आपको सैंपल bitcoin मिलेगा सौ रुपए का, उसके लिए आपको एक प्रोमो कोड यूज करना पड़ेगा पुष्कर हंड्रेड। तो जब आप साइन अप कर लेंगे, केवाईसी कर लेंगे, अकाउंट लिंक कर लेंगे, तो आपको पुष्कर हंड्रेड यूज करना है, आपको सौ रुपए का सैंपल bitcoin मिलेगा। यहाँ पे आप अपनी crypto जर्नी शुरू कर सकते हो। मिनिमम हंड्रेड रुपीज़ का डिपॉजिट है एंड दस रुपये से भी आप यहाँ पे बाय कर सकते हो, crypto को ट्रेड कर सकते हो। CoinDCX आपको प्रोवाइड करता है 24 आवर्स सपोर्ट असिस्टेंस। आपको जो सर्विसेज हैं जैसे कि onboarding, ticketing, fiat INR management, इसके ऊपर सपोर्ट मिल रहा है। एंड नए यूजर्स को यहाँ पे केवाईसी कंप्लीट कराने के लिए घंटों वेट करने की जरूरत नहीं है, तो ऑनबोर्डिंग सुपर फास्ट है। यहाँ पे मल्टीपल सिक्योरिटी फीचर्स भी है जो इनबिल्ट आपको फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि two factor authentication and withdrawal password. यहाँ पे जो ये ऐप है ये आईएसओ सर्टिफाइड है और सारे कंप्लायंसेस और रेगुलेशंस को फॉलो करती है, इंक्लूडिंग केवाईसी और anti money laundering procedures. And finally जो यूजर्स हैं यहाँ पे, जो भी फंड्स यहाँ पे रख रहे हैं वो यहाँ पे कंप्लीटली सेफ एंड इंश्योर्ड है। एंड यहाँ पर आप 24/7 कभी भी विड्रॉ कर सकते हो और डिपॉजिट कर सकते हो फंड्स को। सो CoinDCX का लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है, आप जाके वहां पे अपना साइन अप कर सकते हैं एंड आपको सैंपल Bitcoin मिलेगा अगर आपने पुष्कर 100 कूपन कोड यूज किया। ये वीडियो आपको कैसी लगी आप कमेंट्स में जरूर बताइएगा। प्यार देने के लिए लाइक कर दीजिए, फेसबुक पर वीडियो देख रहे हैं फॉलो कीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। I will see you in the next video and go self made.